हेलो गाईज वेलकम टू माई यूटूब चैनल तो गाईज आज की वीडियो पर मैं आपको बताने बाला हूं कि आप कैसे अपने स्पार्ट टीवी के अंदर इंटरनेट की हेल्प से लाइब स्ट्रीमिंग कर सकते हैं ठीक है तो जैसे कि आप देख सकते हैं थिक है और एख है TV mat application श के बारे आपने सुना होगा और ltt application के बारे संट ऑगा और ett canal होगा एजasmई यू ओट टीवी या जो सेम हिए ओट नेवीडिटर और टीट टीवी ठीक है ये दोनों सेम है इन सब की जो जो लेंक है description पे मैं आपको दे दूँगा telegram पे मैं आपको मैं दे दूँगा महाँ पर जाके आप check out कर सकते हैं तो इसके तीनों application के interface different होते हैं लेकिन काम सब same ही करेंगे ठीक है और Kodi application के बारे मैं आपको वाली से पते लिए कि इसमों Jio TV के channel चलते हैं ठीक है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ पहरे TV में के बारे में ठीक है तो simply apps को open करेंगे ठीक है तो guys यहाँ पर आपको जैसी की देख सकते हैं यहाँ पर आपको दो option देखने को मिलते हैं playlist और setting तो हम simply setting पर click करेंगे ठीक है और फिर यहाँ पर हम देखेंगे playlist पर ठीक है आपको देख सकते हैं यहाँ पर आपको add playlist का option देखने को मिलता है simply आपकी remote की help says पर click करेंगे और यहाँ पर आपको यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक enter URL लिखाव रहा और यहाँ पर paste from keyboard और select local playlist ठीक है तो simply आपको यहाँ पर एक जो link है वो paste करना पड़ेगा ठीक है उसका जो link है आपको इसके लिए मेरा telegram जो channel है वो join करना पड़ेगा ठीक है तो simply आपको फिर यह जो link है देन उसके बाद टैप करने के बाद आपको simply next करना है ठीक है तो यह आपको मैं बता दिया है मैंने इसके बारे में tv mat के बारे में ठीक है दन इसके बाद है आपका ott tv simply हम इसको open करेंगे ठीक है यहाँ पर भी आपको simply या रहा है setting में कुछ नहीं करना simply आपको इस sorting पर जाना है इसके बाद provider ठीक है अब यहाँ पर आपको add provider playlist ठीक है यहाँ पर भी आप दे सकते है एंटर address के लिए बोल रहा है तो यह जो दिनी भी address है सब मैं आपको telegram के अंदर दे दूँगा आपको वहाँ पर जाकर अपकी जो जो इफ्लर दे ने करना अप थरे तो simply आपको इस पर आप करने के बाद apply कर देना है apply के बाद application को restart करना पड़ेगा ठीक है restart करने के बाद जो आपको चाहिए वो आपको में मिल दाएगा ठीक है तो I hope मेरा video आपको helpful लगा होगा तो मिलते हैं next video में thank you so much for watching